हेलो दोस्तों, मैं दीप्ति आप लोगों को स्वागत करती हूँ Tech Dipti में। आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे आप ऑनलाइन fraud से अपने अकाउंट को, अपने कार्ड्स को कैसे बचा सकते हैं। तो फिर मैं ये Icici Bank के अकाउंट में दिखाऊंगी। अगर आपके दूसरे बैंक में अकाउंट है तो फिर ये सब ऑप्शन वहाँ पर अवेलेबल होगा, आप जाके चेक कर सकते हैं। बहुत ही छोटी सी सिंपल सी ट्रिक है, बहुत को पता होगा। अगर किसी को पता नहीं है तो फिर ये वीडियो उनके लिए है। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। आपको पहले अपने Icici Bank के लिए पहले अपने मोबाइल में आई imobile app को डाउनलोड करना होगा। उसको कैसे डाउनलोड करना है, उसको कैसे सेटअप करना है, उसका वीडियो आई बटन में उसका लिंक दे रखी हूँ और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा। तो फिर imobile app को ओपन कर लेते हैं पहले। अब अपने कर, ओपन करने के बाद आपके पास जो भी कार्ड्स वगैरह होगा वो सब ऐसे ऊपर शो कर रहा होगा। पहले तो आपका debit card शो कर रहा होगा और फिर credit card शो कर रहा होगा। सारे चीज़ों में आपको यही सेटिंग करना पड़ेगा। मैं एक में आपको दिखा देती हूँ। आप अपने debit card में जाएंगे, वहाँ जाने के बाद आपको यहाँ दो ऑप्शन मिलेगा, डोमेस्टिक और इंटरनेशनल। तो फिर डोमेस्टिक में देखिए ये जो सब ऑप्शन है, merchant outlet, ATM withdrawal, online, tap and pay, ये सबको आपको ऑफ करके रखना होगा। दूसरे फिर इंटरनेशनल में जाएंगे और उसका भी जो भी सारे ऑप्शन है, merchant outlet, ATM card, withdrawal, tap and pay, ये सबको आपको ऑफ करके रख लेना है। तो फिर आप बोलेंगे हम पेमेंट कैसे करेंगे। आप जैसे भी पेमेंट, जब भी पेमेंट आपको करना होता है, हमेशा तो आप लोग पेमेंट करते नहीं हैं, ज़्यादातर तो इंटरनेशनल को आप ऑफ करके रखिए क्योंकि सबका इंटरनेशनल transaction इतना ज़्यादा हो नहीं रहा है। अगर आपका बीच बीच में ज़रूरत पड़ता है, डोमेस्टिक हो इंटरनेशनल हो, तो फिर उस मोमेंट में जाके इसको ओपन करके ये सबको ऑन कर लेना है। ऐसे देखिए, तो फिर ये इतने एक सेकंड में ही ये हो जाता है। तो इसलिए सबको ऑफ करके आप रखिए। देखिए आपके कार्ड में से कोई भी कभी कुछ कोशिश करेगा तो भी transaction नहीं कर पाएगा। ये हो गया आपका debit card के लिए। अब हम लोग देखेंगे credit card में। Credit card में यहाँ पर हम लोग जाएंगे, मैनेज में जाएंगे। अब यहाँ से देखिए, यहाँ पर भी वही सेम ऑप्शन सारे हैं, डोमेस्टिक, इंटरनेशनल। तो फिर डोमेस्टिक में आपको हर चीज़ को ऑफ़ कर लेना है। जैसे देखिए ये ऑनलाइन ऑन है, मैं इसको ऑफ़ कर लूँगी। देखिए इतने टाइम में ही ये हो जाता है, एक सेकेंड दो सेकेंड में हो जाता है। और फिर इंटरनेशनल में जाएंगे और ये सारे ऑप्शन आप ऑफ़ कर देंगे। जब भी आपको पेमेंट करना होगा इसको बस ऑन कर लीजिए और आपका काम हो जाएगा। बस आज के वीडियो में इतना ही था, छोटा सा वीडियो था। आशा करती हूँ आपको, आपको, आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहेगा। आज के लिए वीडियो में बस इतना ही। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप Tech Dipti चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा मेरी आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए।